Hello Dosto, नमस्कार। मैं आप सभी का Gurukul Study platform पे स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है पुनर्जागरण कालीन चित्रकला या बंगाल स्कूल की चित्रकला या फिर बंगाल शैली। ये तीनों एक ही चीज़ है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रख लीजिएगा। और ये 19वीं सदी की आ, सदी के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर कोई टॉपिक हम लोग जानना चाहते हैं तो उसके उत्पत्ति कैसे हुई, फिर उसका विकास कैसे हुआ, ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग देखते हैं कि बंगाल स्कूल के चित्रों की उत्पत्ति या बंगाल स्कूल की स्थापना क्यों की गई। तो भारत में जब अंग्रेज आते हैं व्यापार करने के उद्देश्य से, तो सबसे पहले वो जहांगीर के दरबार में सोलह सौ आठ ईस्वी में आते हैं और अनुमति लेते हैं व्यापार करने की। तो जहांगीर से उनको व्यापार करने की अनुमति मिल जाती है और सर्वप्रथम अंग्रेज़ों ने अपनी व्यापारिक कोठी जो है मसूलीपत्तनम में स्थापित करते हैं। धीरे धीरे अंग्रेज़ों का जो है लालच बढ़ता जाता है और वो पूरे भारत पर राज करने की सोचने लगते हैं। भारत कई प्रांतों में बटा था, जिसके जिससे अंग्रेज़ों ने सोचा फूट डालो और राज करो नीति अपनाना सही रहेगा और उन जो है अंग्रेज़ों ने इस नीति में सफलता भी पाई। अंग्रेज़ों ने भारत के बड़े बड़े क्षेत्रों में किलों का निर्माण कराया, जहां से वो पूरे भारत पर राज करते थे। उनमें से एक प्रांत जो है बंगाल भी था। बंगाल जो है आर्थिक रूप से समृद्ध था, जहाँ पे कच्चा माल, कृषि की अधिकता थी, जिससे यहाँ से राजस्व और फैक्ट्रियों के लिए कच्चा माल आसानी से प्राप्त होता हो जाता था। तो अंग्रेज़ों ने यहाँ से भी अपना शासन पूरे भारत पर करते थे, प्रारंभ मतलब प्रारंभ कर दिया था। अंग्रेज़ों के अत्याचार दिन पे दिन बढ़ते जा रहे थे। भारत जो है अंग्रेज़ों का गुलाम हो चुका था। भारतीय जनता पर जो है इनका मतलब दिन पे दिन रवैया सख्त होता जा रहा था। अंग्रेज जो है अपने मतलब यहाँ पे पूर्ण रूप से स्थापित हो गए थे। अंग्रेज जो यूरोप से आते थे या जो भारत में इनका विलासितापूर्ण जीवन यापन था, तो इनको मतलब जब यूरोप से आते थे तो अपने साथ चित्रकार लेके आते थे। यूरोपीय चित्रकार जो लाते थे यहाँ पे भारत में अपनी मतलब विलासितापूर्ण जीवन को चित्रों में उकेरने के लिए, वो यूरोपीय चित्रकार जो है अंग्रेज़ों को काफ़ी महंगे पड़ते थे, क्योंकि यूरोप से उनको लाना, रहना, खाना पीना, तो ये सब उनको बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ता था। तो अंग्रेज़ों ने सोचा क्यों नहीं हम भारतीय जनता को ही यूरोपीय चित्रकला की प्रशिक्षण मतलब शिक्षा देते हैं और उन्हीं से अपने चित्र जो है करवाते हैं। तो अंग्रेज़ों ने जो है यूरोपीय कला की शिक्षा प्रदान करवाने के लिए चार बड़े स्थानों पर कला विद्यालयों की स्थापना की। 1850 में मद्रास में कराया कला विद्यालय की स्थापना जो चेन्नई में। अठारह सौ चौवन में कोलकाता में करवाया। अठारह सौ सत्तावन में दो जगह होता है, ये याद रखिएगा आप लोग, कभी-कभी एग्जामिनर पूछ देता है अठारह सौ सत्तावन में किन दो जगह कला विद्यालयों की स्थापना हुई, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, मुंबई में और लाहौर में। और भारतीय जनता भी गरीबी और गुलाबी गुलामी में जकड़ती हुई चली जा रही थी, जीविकोपार्जन के लिए कुछ था नहीं, तो भारतीय जो चित्रकार थे वो भी धीरे-धीरे यूरोपीय पद्धति में चित्रण करना प्रारंभ कर देते हैं। अंग्रेज अपने साथ जो भी चित्र ले आते थे मतलब साथ में, वो भारतीय चित्रकारों से उसकी प्रतिलिपियाँ बनवाते थे और भारतीय चित्रकारों को ऐसी ही पद्धति को सीखने के लिए मतलब कहते भी थे। तो भारतीय चित्रकार भी धीरे-धीरे जो है यूरोपीय पद्धति को अपना लिए और इधर ऐसे ही जो करते करते भारतीय चित्रकला जो है वो विलुप्त होने लगी, क्योंकि भारतीय चित्रकला की तरफ किसी का ध्यान ही नहीं जाता था। अंग्रेजों की चाटुकारिता करने के लिए भारतीय चित्रकार भी जो है यूरोपीय शैली में चित्रण करना प्रारंभ कर दिए थे। ऐसे मतलब करते जो है भारतीय चित्रकला जो है विलुप्त होने के कगार पे थी। उसी समय जो है मद्रास जो सबसे पहला कला विद्यालय 1850 में खुलता है, मद्रास में जो है ईवी हैवल जो है प्रिंसिपल बन के आते हैं। और प्रिंसिपल जब बनकर ईवी हैवल आते हैं तो ईवी हैवल जी देखते हैं कि भारतीय चित्रकला मतलब बहुत ही मतलब जीवन से, उल्लास से, हर्ष से परिपूर्ण कला है, फिर भी भारतीय जनता को यूरोपीय शैलियों की शिक्षा क्यों दी जा रही है। तो ईवी हैवल जो है भारतीय कलाकारों को प्रोत्साहन प्रदान करते हैं और संसार का ध्यान जो है भारतीय चित्रकला की ओर आकर्षित करते हैं। तत्पश्चात ईवी हैवल का जो है ट्रांसफ़र कोलकाता स्कूल में कर दिया जाता है। कोलकाता स्कूल में जो अठारह सौ चौवन में स्थापित किया गया था, जहाँ पे इनकी मुलाकात, ईवी हैवल की मुलाकात अवनींद्रनाथ टैगोर से होती है और बंगाल से ही नवीन कला आंदोलन का प्रारंभ होता है। ईवी हैवल ने बंगाल स्कूल के विद्यार्थियों को जो है विदेशी कला देने मतलब सिखाने का विरोध किया और भारतीय जीवन और आदर्श से पूर्ण जनता, राजपूत शैली और मुगल शैली को आधार मानकर कला अभिव्यक्ति करने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि भारतीय कला जो है आत्मा के अधिक निकट है और ये वास्तविकता भी है। हम जिस क्षेत्र में रहते हैं वहाँ के कला, संस्कृति और जीवन से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ों को बचपन से देखते आते हैं, तो उसमें हम ज़्यादा अच्छे से अपनी अभिव्यक्ति कर सकते हैं।
तो ईवी हैवेल महोदय का इस आंदोलन में पर्सी ब्राउन और डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने भी भारतीय कला के आदर्श गुणों के प्रचार प्रसार में इन लोगों ने पूर्ण सहयोग दिया। 1904 ईस्वी में कला दीर्घाओं में जो यूरोपीय पद्धति में बने चित्रों चित्र लगे थे, उनको हटाकर भारतीय पद्धति पर बने चित्रों को लगा दिया गया। 1907 ईस्वी में सर जॉन वुडराफ की सहायता से Indian society of oriental art की स्थापना ईवी हैवेल ने किया था, जिसके संचालक जो थे लॉर्ड किचनर थे। इस संस्था का उद्देश्य था भारतीय चित्रकला के प्रति चित्रकारों को जागरूक करना और चित्रकारों को प्रोत्साहन प्रदान करना था। 1908 में लेडी हेरिंगम जो है भारत आती हैं और भारत जब आती हैं तो वो अवनींद्रनाथ टैगोर और ईवी हैवेल से मुलाकात करती हैं और वो भारतीय चित्रकला से बहुत प्रभावित होती हैं और उन्होंने कहा मतलब अवनींद्रनाथ टैगोर से और ईवी हैवेल से कहा, मुझे भारतीय पद्धति मतलब भारतीय चित्रकला की अनुकृतियाँ चाहिए, बाघ और अजंता एलोरा इन सब गुफाओं की। और इन प्रतिलिपियों को जो है हैरिंगम ने लंदन के जो क्रिस्टल पैलेस में प्रदर्शनी लग, लगवाई, जहाँ पर आग लग जाने के कारण जो है चित्र जल जाते हैं और कोई साक्ष्य नहीं बचता। ये क्रिस्टल पैलेस पैलेस में अठारह में ये प्रदर्शनी आयोजित होती है। इस प्रकार जो है जो ईवी हैवल जी थे, वो एक कला अध्यापक के रूप में आते हैं भारत में और नियुक्त होते हैं मद्रास कला विद्यालय में। किंतु कला के में, कला में उनकी इतनी रुचि होती है कि उनको जो है बहुत जल्द ही कला समीक्षक बना दिया जाता है। ईवी हैवल महोदय का जो है भारतीय कला के प्रति उदार रवैया और अवनींद्रनाथ टैगोर के प्रयासों से बंगाल शैली का जन्म होता है। बंगाल शैली में जो है वास पद्धति प्रमुख थी। इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि वास पद्धति का प्रारंभ भारत में जो है बंगाल शैली से ही होता है। तो अब देखते हैं कि बंगाल शैली के चित्र, चित्रों की विशेषता क्या है। बंगाल स्कूल के जो चित्र शैलियाँ थीं, उसमें जो है विदेशी कला का प्रभाव के रूप में जापानी वास पद्धति और पाश्चात्य शैली का यथार्थ रेखांकन और चीनी आलेखन का निश्चित रूप से मिला जुला रूप था। चीनी रेखांकन जो है दोस्तों, याद रखिए, चीनी रेखाएँ कोणयुक्त होती हैं और चीनी रेखाएँ जो हैं काफ़ी बारीक होती हैं। इतनी बारीक होती हैं कि अगर ध्यान ना दिया जाए तो वो चित्र है कि समतल धरातल है, ये भेद कर पाना असंभव हो जाता है।
और चित, जो चित्रकारों ने, जो भारतीय चित्रकारों का विषय था वो गौरवमयी गाथाएँ, धार्मिक कथाएँ, ऐतिहासिक प्रसंगों और साहित्यिक साहित्यिक स्रोतों और जनजीवन की झांकियों से जो भारतीय चित्रकार थे अपने विषयों का चयन करना प्रारंभ किए बंगाल स्कूल में। और रेखांकन के महत्व को बहुत मतलब रेखांकन को बहुत महत्वपूर्ण समझा बंगाल शैली में। बंगाल स्कूल के कलाकारों का मानना था कि जो चित्रों में गति लाने के लिए प्रकृति का रूपांकन और चित्रों में लय इत्यादि के पूर्ण विकास के लिए स्केचिंग जो है वो बहुत ही आवश्यक है। इसको हर चित्रकार को अपनाना चाहिए और इसी के फलस्वरूप जो है शिक्षक, विद्यार्थी स्वतंत्र रूप से जो है खुले वातावरण में जाकर प्रकृति, पशु पक्षी, स्त्री पुरुष, जल और थल इत्यादि जैसे मतलब चीज़ों, वस्तुओं का जो है इन लोगों ने गतिमान स्केच बनाया। गतिमान स्केच वही रैपिड स्केच जो फ्री हैंड से बहुत जल्दी कुछ सेकेंडों में जो चित्र बनाए जाते हैं वो रैपिड स्केच कहलाते हैं। आप लोगों ने बी ए एम ए किया होगा या कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो B F A M F A वाले होंगे। बी ए एम ए में तो कला को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता है, बस एक सब्जेक्ट के रूप में कला पढ़ाई जाती है और हम लोग पढ़ते भी हैं। लेकिन जो बी एफ ए वगैरह बच्चे करते रहते हैं वो सुबह सात से लेके शाम को पाँच बजे तक, कभी आप देखेंगे तो यूनिवर्सिटी के किसी डिपार्टमेंट में बैठे हैं, वो प्रकृति के का जो स्केचिंग कर रहे हैं, रेलवे स्टेशन पे बैठे हैं, संगम किनारे बैठे हुए हैं। तो ये लोग जो है अपने जो है हैंड को बिल्कुल फ्री, रेखाएँ जितनी मजबूत होती हैं चित्रण उतना ही सुदृढ़ होता है। तो बंगाल स्कूल के चित्रकारों ने अपनी पद्धति में रेखाओं को महत्वपूर्ण स्थान दिया। और एक चीज़ याद रखिएगा, स्केचिंग का प्रारंभ बंगाल स्कूल से ही प्रारंभ हुआ था। इससे पूर्व भारत में ये प्रथा प्रचलित नहीं थी। वास पद्धति को बंगाल के अधिकांश चित्रकारों ने अपनाया था और कुछ चित्रकारों ने टेम्परा को अपनाया था। दोस्तों, वास पद्धति क्या होती है? वास पद्धति जो कार्डबोर्ड होता, सॉरी हार्डबोर्ड होता है, जिस पे हम लोग ड्राइंग पेपर रख के ड्राइंग बनाते हैं, उस पे पहले एक हैंडमेड पेपर को पेस्ट कर दिया जाता है। पेस्ट करने के बाद उस पर बिल्कुल हल्की लाइन से ड्राइंग बनाई जाती है और उसमें जो है फ्लैट कलर पूरे ड्राइंग में फिल कर दिया जाता है, जिस जगह पे जो हमको कलर चाहिए होता है। फिल करने के बाद उसको जो है पानी में डिप कर दिया जाता है और उसको ब्रश से बिल्कुल धुल दिया जाता है। कलर बिल्कुल जितने भी एक्स्ट्रा कलर होते हैं वो निकल जाते हैं। फिर जो है कलाकार को लगता है अगर कि जैसा हमको चित्रों में रंग चाहिए था वैसा नहीं आया है रंग उभर के, तो फिर वही पद्धति फिर से अपनाई जाती है और फिर पानी में डिप करके फिर निकाला जाता है। ये प्रक्रिया तब तक की जाती है जब तक कि चित्रकारों को मन माफिक कलर नहीं मिलता। जब फाइनल कलर मिल जाता है तब वाइट कलर हो गया, वाइट कलर वाइट कलर से पूरे चित्रों में जो है आउटलाइनिंग कर दी जाती है। ये चित्र जो है बहुत ही सादगीपूर्ण बन, बनता है। तो ये पद्धति तब तक दोहराई जाती है जब तक कि जो है अच्छे रंग नहीं मिल जाते। और ये जो वास पद्धति जो थी ये जापानी जापान की पद्धति थी। ये जापानी पद्धति जो है अवनींद्र नाथ टैगोर और गगनेंद्र नाथ टैगोर दो जापानी चित्रकारों से सीखे थे, ताइकान और हिंसदा से, जो टैगोर परिवार में इन दोनों चित्रकारों का आना जाना था। इनकी चित्र पद्धति से अवनींद्र नाथ टैगोर जी और गगनेंद्र नाथ बहुत प्रभावित थे और जो है जापानी चित्रकारों से ये पद्धति सीखते हैं और बंगाल शैली में इस पद्धति का प्रयोग करते हैं। इसके बाद जो है टेम्परा पद्धति जो है अपनाने वाले चित्रकार थे नंदलाल बोस थे, क्षितेंद्र नाथ मजूमदार थे। और क्या कहते हैं टेम्परा पद्धति के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे। टेम्परा पद्धति एकदम फ्लैट रंग भरना चित्रों में टेम्परा पद्धति कहलाती है। कला के क्षेत्र में जो यूरोपीय शैली था, जो यूरोपीय चित्रण पद्धति का जो है अंधा अनुकरण हो रहा था भारत में, उसका बंगाल शैली के कलाकारों ने पूर्ण रूप से परित्याग किया और चित्रकला के क्षेत्र में भारतीय परंपरा, संस्कृति, धर्म एवं इतिहास आदि का प्रवेश हुआ। और इसी जो है सांस्कृतिक का मतलब भारतीय परंपरा, संस्कृति और धर्मों से चित्रकारों ने अपने विषयों का चयन किया। इस प्रकार बंगाल शैली का जन्म होता है और इसके जो है बहुत सारे चित्रकार हैं जो इस बंगाल शैली को बनाए रखते हैं, जिसमें कुछ चित्रकारों के नाम नंदलाल बोस हैं, क्षितेंद्र नाथ मजूमदार हैं, ये इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में विभागाध्यक्ष रहे हैं, के वेंकटप्पा रहे हैं, देवी राय प्रसाद चौधरी रहे हैं जो चेन्नई कला विद्यालय में रहे हैं, और मुकुल चंद डे रहे हैं, मनीष डे रहे हैं, और शारदा चरण उकील जो दिल्ली कला विद्यालय के विभागाध्यक्ष रहे हैं। ऐसे जो कलाकारों ने जो है भारतीय कला एवं संस्कृति की नई परंपराओं का सूत्रपात किया। तो दोस्तों, आज के साथ ये वीडियो मेरा यहीं समाप्त होता है। अगर आप लोगों को मेरा।